दोस्त के लिए तानाशाह से भिड़े पीएम मोदी। जापान पर बढ़ा खतरा तो भारत आया आगे। भारत ने पहली बार नॉर्थ कोरिया से लिया पंगा। मिसाइल को लेकर भारत ने दी तानाशाह को चेतावनी। दोस्तों, आप नॉर्थ कोरिया जैसे देश को तो जानते ही हैं, जिसके पास चाहे खाने के दाने ना बचे हों, लेकिन इस देश के पास गजब की मिसाइल तकनीक है। नॉर्थ कोरिया के पास ऐसी ऐसी मिसाइल हैं जो America तक मार करती हैं। America और नॉर्थ कोरिया एक दूसरे के बड़े दुश्मन हैं और पिछले दिनों में आपने America और नॉर्थ कोरिया की दुश्मनी देखी भी होगी। लेकिन दोस्तों, अब तो नॉर्थ कोरिया ने हद ही कर दी। नॉर्थ कोरिया ने एक मिसाइल फायर की है जो बहुत ज्यादा खतरनाक है, जो एक ही फायर से पूरे देश को मिटा सकती है। इस मिसाइल के निशाने पर जापान था, जिसके कारण इस इलाके में हालात तनावपूर्ण बन गए। इसे देखते हुए इस मामले में अब भारत भी कूद पड़ा और भारत ने पहली बार नॉर्थ कोरिया से बड़ा पंगा ले लिया और इस तरह की हरकत करने के चलते भारत ने नॉर्थ कोरिया को तगड़ी धमकी दे दी है। भारत ने पहली बार नॉर्थ कोरिया को धमकाया। तानाशाह की हरकत पर भारत का जबरदस्त वार। दोस्तों, पूरा मामला क्या है पहले वो समझ लेते हैं। दरअसल हाल ही में नॉर्थ कोरिया ने एकदम अचानक से अपनी बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च कर दी, जो कि जापान के ठीक ऊपर से गुजरी और समुद्र में जाकर गिरी। ये मिसाइल अब तक नॉर्थ कोरिया के द्वारा लॉन्च की गई सबसे लंबी दूरी की मिसाइल थी, जिसने 2800 मील की दूरी तय की और ये जापान की तरफ लॉन्च की गई थी। पिछले 5 सालों में पहली मिसाइल है जिसने अचानक से अपने शांतिपूर्ण माहौल को बदल दिया और अब जापान America के साथ साथ कोरिया का विवाद काफी तेजी से बढ़ने लगा। इसका जवाब देने के लिए America और जापान ने कई कदम उठाए, साथ ही अपने डिफेंस सिस्टम को भी पूरी तरह से एक्टिवेट कर दिया। लेकिन नॉर्थ कोरिया के द्वारा उठाया गया ये कदम काफी ज्यादा खतरनाक था, क्योंकि अगर गलती से भी ये मिसाइल जापान के ऊपर गिर जाती या जापान के किसी टापू पर गिर जाती तो सीधे तौर पर युद्ध का ऐलान माना जाता। तब जहां एक तरफ रूस यूक्रेन युद्ध अपने चरम पर पहुंच चुका है, वहीं पर अचानक से नॉर्थ कोरिया, जापान और America के बीच होने वाला युद्ध पूरे विश्व को काफी भारी नुकसान पहुंचा सकता था। खास करके ये बात समझते हुए कि नॉर्थ कोरिया और America दोनों के पास परमाणु हथियार हैं और नॉर्थ कोरिया के ऊपर परमाणु हथियारों को लेकर जरा भी भरोसा नहीं किया जा सकता, क्योंकि कई बार नॉर्थ कोरिया ने परमाणु हमला करने की धमकी भी दी हुई है। ऐसे में नॉर्थ कोरिया का ये कदम काफी ज्यादा खतरनाक है। लेकिन इस घटना में सबसे ज्यादा खास बात हुई जब भारत ने इस पूरे मामले में एंट्री की, क्योंकि भारत और जापान के संबंध दोस्ती के हैं और जापान के ऊपर कोई भी हमला और हमले की हरकत भारत बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसलिए अब इस घटना पर भारत ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। भारत ने काफी साफ शब्दों में नॉर्थ कोरिया की आलोचना करते हुए ये बात साफ तौर पर कह दी कि भारत इस घटना की कड़ी निंदा करता है, क्योंकि इससे न केवल उस क्षेत्र में भू राजनीति की स्थिति खराब होगी बल्कि पूरी दुनिया पर भी इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। ऐसे में भारत ने इसकी कड़ी निंदा करते हुए नॉर्थ कोरिया को धमकाया है और ये बात साफ कर दी कि ऐसी हरकतों को भारत बिल्कुल नहीं सहेगा। भारत ने कहा कि नॉर्थ कोरिया की आगे की कोई भी हरकत भारत बर्दाश्त नहीं करेगा और नॉर्थ कोरिया को इसके नतीजे भुगतने होंगे। दोस्तों, इस मामले पर भारत की प्रतिक्रिया काफी ज्यादा महत्व रखती है क्योंकि भारत विश्व के उन चुनिंदा देशों में से एक है जिसके पास परमाणु हथियार मौजूद है। साथ ही भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश होने के साथ परमाणु हथियारों और टेक्नोलॉजी को लेकर एक काफी जिम्मेदार देश है। ऐसे में भारत का नॉर्थ कोरिया को खरी खोटी सुनाना काफी बड़ी बात है और इससे नॉर्थ कोरिया के ऊपर काफी दबाव भी बनेगा। भारत की बात पर क्या कहा नॉर्थ कोरिया ने? हालांकि दोस्तों, भारत ऐसे हर किसी को नहीं धमकाता। भारत की धमकी के कुछ न कुछ मायने होते हैं, इसलिए भारत की चेतावनी के बाद शायद नॉर्थ कोरिया के कान के पर्दे खुल गए और उसने वो कारण बता दिया जिसके चलते उसने जापान के ऊपर ऐसे मिसाइल फायर किए। नॉर्थ कोरिया ने इस घटना के ऊपर अपना बयान देते हुए कहा कि उसके द्वारा ऐसा करने के पीछे America ही जिम्मेदार है, क्योंकि नॉर्थ कोरिया के मिसाइल और मिसाइल टेस्ट अभी America की तरफ से नॉर्थ कोरिया को आने वाले सैन्य खतरों के विरोध में है। कुल मिलाकर देखा जाए तो नॉर्थ कोरिया America को ही इसका दोषी ठहरा रहा है। नॉर्थ कोरिया की तरफ से की गई ये हरकत पूरे विश्व के लिए काफी ज्यादा खतरनाक साबित हो सकती थी। हालांकि मामला ज्यादा आगे तो नहीं बढ़ा, लेकिन अभी भी नॉर्थ कोरिया के साथ America और जापान का तनाव बना हुआ है, क्योंकि अब जापान खुद को काफी ज्यादा धमकाया हुआ महसूस कर रहा है। जहां एक तरफ जापान को चीन की तरफ से लगातार खतरे आते रहते हैं, वहीं पर हाल ही में रूस ने भी जापान के लिए परेशानियां खड़ी कर दी। इसके अलावा नॉर्थ कोरिया का खतरा भी जापान के सिर पर मंडरा रहा है। वहीं पर कुल मिलाकर देखा जाए तो जापान के लिए सिक्योरिटी सिचुएशन काफी ज्यादा खराब हो चुकी है। ऐसे में जापान को न केवल America बल्कि भारत और पूरे विश्व के समर्थन की जरूरत है, ताकि जापान अपनी संप्रभुता और अखंडता की रक्षा कर पाए और जापान के अंदर शांति बनी रहे। भारत यदि जापान की सुरक्षा के लिए उतरता है तो ये पहली बार होगा जब भारत नॉर्थ कोरिया के इतने बड़े लेवल पर खिलाफ जाएगा। खैर, आपका इस संबंध में क्या कुछ कहना है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।